तो क्या बैकलैश पेपर व्यू एक नॉर्मल पेपर व्यू रहने वाला है या फिर डब्ल्यू डब्ल्यू ने कोई सरप्राइज या फिर शॉक एलिमेंट प्लान करके रखा है भाई बैकलैश पेपर व्यू के लिए? जेकब फातू क्या वहां पर डेब्यू कर सकते हैं? अंकल हाउडी का क्या रिटर्न हमें देखने को मिल सकता है? कौन किस मैच को जीतेगा, कौन किस मैच को हारेगा, सब करेंगे बातें इस वीडियो के अंदर, क्योंकि ये होने वाली है बैकलैश पेपर व्यू की prediction video. So hey buddies, welcome to our channel and I am back with new video. अब देखो बैकलैश पेपर व्यू का जो टाइमिंग है वो बहुत ही डिफरेंट है, तो इसलिए अगर आपको टाइमिंग जाननी है तो ये वीडियो दिख रही होगी आई बटन में, जाकर चेकआउट कर लेना। शो की डेट, टाइमिंग कैसे देखनी है, फ्री वगैरह सारी डिटेल्स उस वीडियो के अंदर मिल जाएगी। अब अगर बात करें बैकलैश पेपर व्यू की, तो अभी तक डब्ल्यू डब्ल्यू ने पांच मैचेस ऑफिशियल करे हैं इस पेपर व्यू के लिए। स्मैकडाउन से पहले ये वीडियो बना रहा हूँ तो हो सकता है स्मैकडाउन में एक आधा मैच ऑफिशियल हो जाए। अब अगर हम चले स्ट्रेट अवे पहले मैच की तरफ, तो पहला हम बात करेंगे वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप मैच की, जहां पर Damian Priest अपनी चैंपियनशिप को डिफेंड करने वाले हैं जे ऊसो के अगेंस्ट। अब इस मैच में अगर हम देखें तो क्लियर फेवरेट Damian Priest है। जे ऊसो की चांसेस जो है वो बहुत ही कम है, बहुत ही स्लाइट चांसेस उनके हैं, तो Damian Priest प्योर फेवरेट है इस मैच को जीतने के। अगर बात करें इंटरफेरेंसेस वगैरह की, तो वैसे तो भाई Damian Priest ने मना कर रखा है कि जजमेंट डे उनके मैच में इंटरफेयर ना करे, पर अगर आपको जे ऊसो को हराना है तो क्या आप उसको क्लीन हराओगे, तो ये भी एक चीज है इंटरेस्टिंग वाली। तो I feel like कि Damian Priest को हेल्प करने के लिए जजमेंट डे यहाँ पर देखने को मिलेगी और Damian Priest जो है वो जजमेंट डे के बाकी मेंबर्स की हेल्प की वजह से इस चैंपियनशिप को सक्सेसफुली रिटेन करने वाले हैं। बाकी ऐसा भी सरप्राइज मत होना अगर Damian Priest जे ऊसो को क्लीन हरा दे, क्योंकि अगर Damian Priest के लिए डब्ल्यू डब्ल्यू आगे काफी अच्छा बिल्ड उनको देने वाली है, अच्छा रन देने वाली है, तो फिर जे ऊसो की बलि वो चढ़ा सकते हैं। बट ओवरऑल अगर मैं प्रिडिक्ट करूँ तो Damian Priest मेरी जो है प्रिडिक्शन में पिक रहने वाली है। अगले मैच की तरफ चलते हैं जो कि होगा triple threat match for the WWE women's championship. Bayley defend करने वाली against Naomi and Tiffany Stratton. अब इस मैच की तरफ अगर हम आए तो नियोमी का तो चांस नहीं है ऑब्वियसली इस मैच को जीतने का, टिफनी का थोड़ा बहुत चांसेस है, बट क्योंकि बेली अभी अभी चैंपियनशिप जीती है तो इतनी जल्दी तो वो नहीं हारने वाली है, तो उस हिसाब से बेली के ही प्योर चांसेस है इस मैच को जीतने के। वैसे भी टिफनी को डब्ल्यू डब्ल्यू शायद जो है वो मनी the bank brief के जितवाकर you know उस वे से you know championship दे सकती है। Directly championship I don't think कि डब्ल्यू डब्ल्यू टिफनी को यहाँ पर देने वाली है। तो Bayley pure and pure favourite है। इंटरफेरेंसेस इन्वॉल्वमेंट की बात करें तो I don't think यहाँ पर इस मैच में किसी की भी इंटरफेरेंस आपको देखने को मिल सकती है। एक प्योर मैच होगा, अच्छा मैच यहाँ पर देखने को मिल सकता है। At the end Bayley prediction में मेरी विनर रहेगी इस मैच की। अब अगर हम बात करें अगले मैच की, जो कि होगा एक टैग टीम मैच, जहां पर Bianca Belair Jade Cargill face करने वाले हैं कबूकी वॉरियर्स को। अब ये वुमेन्स टैग टीम चैंपियनशिप के लिए होने वाला है, तो यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद डब्ल्यू डब्ल्यू टाइटल चेंज करने वाली है। बियांका ब्लेयर जेड कारगिल शायद यहाँ पर जो है वो टैग टीम चैंपियनशिप जीतने वाली है। इंटरफेरेंसेस इन्वॉल्वमेंट की बात करें तो जो डैमेज कंट्रोल के बाकी के मेंबर्स है वो मे बी इस मैच के अंदर इंटरफेयर करें, इन्वॉल्वमेंट आए उनकी, बट एट the end हम देखेंगे कि बियांका ब्लेयर और जेड कारगिल की जो पावर है, जो उनकी स्ट्रेंथ है दोनों की, वो इस मैच में हेल्प करेगी उनको इस मैच को जीतने के लिए। और बियांका ब्लेयर जेड कारगिल को मैं पिक कर रहा हूँ as the new women's tag team champions. अगले मैच की तरफ चलेंगे गाइस, जो कि होगा tag team match Randy Orton and Kevin Owens versus the Bloodline. Solo Sikoa Tama Tonga इस मैच में फाइट करने वाले हैं। और इस मैच की अगर हम इन्वॉल्वमेंट की बात करें तो इन्वॉल्वमेंट हमें देखने को मिल सकती है कि जेकब फातो यहाँ पर इन्वॉल्व हो सकते हैं। अगर डब्ल्यू डब्ल्यू को उनको डेब्यू कराना है, जो कि हमें पता ही है कि बहुत ही जल्दी उनका डेब्यू होने वाला है, तो पॉसिबल ये भी है कि जेकब फातो यहाँ पर हमें देखने को मिले, जिसकी वजह से ब्लड लाइन जो है वो इस मैच में जीत जाए, क्योंकि रैंडी ऑर्टन केविन ओवेंस अब क्लीन तो नहीं आने वाले हैं ऑब्वियसली, किसी ना किसी की इन्वॉल्वमेंट तो आपको करानी पड़ेगी। अब इस वक्त तो ब्लड लाइन के अंदर इन दोनों के अलावा कोई और है नहीं जो इन्वॉल्व करेगा, पॉल हेमन करेंगे नहीं इंटरफेयर, तो इसलिए इस हिसाब से देखा जाए तो जेकब फातो का यहाँ पर डेब्यू करना जो है वो काफी पॉसिबल माना जा रहा है। तो जेकब फातो इस मैच में इन्वॉल्व करेंगे, जिसकी वजह से रैंडी ऑर्टन और केविन ओवेंस इस मैच को हारेंगे। तो मैं पिक कर रहा हूँ ब्लड लाइन को इस मैच के लिए। बाकी अगर आपको लगता है रैंडी ऑर्टन केविन ओवेंस इस मैच में जीतेंगे तो भाई फिर आप रैंडी ऑर्टन केविन ओवेंस को पिक कर सकते हो, बट मुझे नहीं लगता है कि ब्लड लाइन जो कि सोलो सिकोआ टामा टोंगा का ये पहला ही मैच है you know, और सोलो सिकोआ को डब्ल्यू डब्ल्यू बिल्ड कर रही है रोमन रेंस के लिए, तो आते ही साथ पहले ही मैच के अंदर वो हारेंगे तो नहीं। मेरी पिक है ब्लड लाइन, आपकी जो पिक है नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। अब चलेंगे गाइस हमारे आखिरी मैच की तरफ, जो कि होगा Cody Rhodes versus AJ Styles for the undisputed WWE championship. अब इस मैच की अगर हम बात करें तो स्टोरी लाइन के हिसाब से तो ये मैच आप कह सकते हो कि उतना कोई खास नहीं है, बट इस मैच का जो असली मजा है वो जब इन दोनों के बीच में मैच स्टार्ट हो जाएगा वो तब स्टार्ट होगा, क्योंकि क्या होता है कि कई मैचेस ऐसे होते हैं जिसकी स्टोरी लाइन ज्यादा इंटरेस्टिंग होती है, मैच उतना इंटरेस्टिंग नहीं होता है। कुछ का क्या होता है कि स्टोरी लाइन उतनी इंटरेस्टिंग नहीं होती पर मैच इंटरेस्टिंग होता है। तो ये वो वाला मैच है जहां पर स्टोरी लाइन को इतनी खास नहीं है, रिजल्ट भी आपको पता ही है कि Cody Rhodes ही जीतेंगे, तो मैच ही है जिसमें भाई सारा मजा छुपा है, क्योंकि AJ Styles Cody Rhodes मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि फाइव स्टार बैंगर के आसपास ये मैच होना चाहिए। मतलब ये डिसअपॉइंटमेंट मैच नहीं होना चाहिए कोई थ्री स्टार या टू स्टार, बिकॉज ये मैच फाइव स्टार या साढ़े चार स्टार का तो भाई ये मैच होना चाहिए, तभी मजा आएगा। बाकी इन्वॉल्वमेंट वगैरह की अगर हम बात करें तो आई डोंट थिंक कि यहाँ पर कोई इन्वॉल्व कर सकता है। AJ styles ओसी को ला सकती है, बट ओसी को उन्होंने अलग कर दिया है तो ओसी भी नहीं आएंगे, तो इस हिसाब से मुझे नहीं लगता है कि किसी की इन्वॉल्वमेंट इंटरफेरेंस इस मैच में हो सकती है। बाकी Cody Rhodes जो है वो AJ styles को क्लीन इस मैच में हराने वाले हैं, मेरी भी प्रिडिक्शन जो है वो Cody Rhodes के लिए जाती है। बाकी प्रीमियम लाइव इवेंट के अंदर अंकल हाउडी की रिटर्न तो मुझे नहीं लगता है कि होगी, बट हाँ ये है कि छोटे मोटे टीजेस जैसे कि वो रॉ स्मैकडाउन में हमें देखने को मिल रहा है, वो बारकोड वगैरह, वैसा कुछ आपको देखने को इस शो से भी मिल सकता है। बाकी ये थी मेरी प्रिडिक्शन, आपकी जो प्रिडिक्शन है ये कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। वीडियो अगर आपको थोड़ी भी पसंद आएगी तो don't forget to like and smash the subscribe button. मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर। Till then love you all, do not give up, just keep fighting.